दोस्तों नमस्कार। बहुत दिनों से आप लोग मेरे पेड कोर्स के लिए बार-बार मैसेज कर रहे थे, व्हाट्सअप कर रहे थे और आप लोगों का इतना प्रेम देख करके मुझे लगा कि मैं आज इसके बारे में पूरी तरह से जानकारी दे दूं कि कौन सा बैच मैं कब लॉन्च कर रहा हूं, बैच लॉन्च करने का क्या तरीका होगा और बैच पेड कोर्स क्यों लॉन्च किया जाता है, इन चीज़ों पे मैं थोड़ी चर्चा करूंगा। दरअसल होता ये था कि मैं पर डे ये सोचता था कि अच्छा आज कर दूंगा, कल कर दूंगा, लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ाने में इतना टाइम हो जाता था, उसके साथ एक दो और वीडियो जो आप लोगों के हैं तो उसमें समय नहीं मिल पा रहा। तो आज मैंने सोचा कि आपकी जिज्ञासा शांत कर दें। तो दोस्तों मैं अभी आपके सामने ये दो बैचेज लेकर के आ रहा हूँ। दो बैचेज में जो लेकर के आ रहा हूँ वो है आपके सामने ये एक C H S L crash course होगा प्लस प्रैक्टिस बैच। तो ये क्रैश कोर्स भी है और साथ में यह प्रैक्टिस बैच, मतलब दोनों चीज़ें हैं। मेरा ये मानना है कि दो महीने का अप्रॉक्सीमेटली दो महीने का समय हम लोग लेंगे और दो महीने के समय में हमें क्रैश कोर्स कराना, साथ में प्रैक्टिस भी उसकी करानी है। प्रैक्टिस के लिए मेरा आ, जो अभी सोचना है वो ये है कि 100 पेपर्स, 100 पेपर्स जिसमें maximum test papers, previous years के क्वेश्चंस पेपर्स, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे और साथ में मैं हर टॉपिक पे आपको टू दी पॉइंट पढ़ाता भी चलूँगा। और मान करके चलिए कि दो महीने में अगर प्रभु की इच्छा रही तो उसमें हम लोग कंप्लीट कर ले जाएंगे पूरे कोर्स को। टेस्ट पेपर तो होगा, ये अप्रॉक्सीमेटली दो से लेके तीन टेस्ट पेपर पर डे जैसा भी हम लोग देखेंगे, शुरुआत एक से भी हो सकती है, बाद में धीमे धीमे जब आपकी स्पीड और अंडरस्टैंडिंग बढ़ने लगेगी तो मैं दो से तीन टेस्ट पेपर कराने की स्थिति में होऊंगा। उम्मीद यही करता हूँ, भगवान से प्रार्थना ही करता हूँ कि वो सही समय से कोर्स पूरा करें और आपको जो भी कन्फ्यूजन होगा वो कन्फ्यूजन हम लोग उसको सॉल्व करेंगे। आप उसको प्रश्न पूछेंगे और मैं उसका उत्तर दूंगा। बीच-बीच में लाइव क्लासेज भी होंगी। दोस्तों एक बात यहाँ पे आपको समझना है कि जैसे मैंने पहली बार लॉन्च किया है, मैं लॉन्च किया, क्या मैं लॉन्च करने जा रहा हूँ, उसमें आप लोगों का इतना प्रेम और ये हमारी जिम्मेदारी को और ज़्यादा बढ़ा देता है कि मुझे और ज़्यादा मेहनत करनी है। आप लोगों की प्रतिक्रिया देख करके मुझे तो शुरुआत में लग रहा था कि हो सकता है अभी मैं नया हूँ इस फील्ड में, ऑनलाइन में, तो पता नहीं क्या रिस्पांस होगा, लेकिन जो रिस्पांस आप लोगों ने दिया है उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ। अब यहाँ पे एक सवाल ये होता है कि पेड बैच क्यों? पेड बैच देखिए, एक चीज़ समझिएगा, केवल यूट्यूब से पढ़ाई करके कभी आपने एक टॉपिक पढ़ लिया, कभी दूसरा टॉपिक पढ़ लिया, कभी तीसरा टॉपिक पढ़ लिया, तो वो कभी भी सीरियसनेस नहीं आ पाती है, ना आपके पार्ट से आ पाती है और ना ही टीचर के पास वो अकाउंटेबिलिटी, वो जवाबदेही या जिम्मेदारी होती है। जब हम वीडियो डाल रहे हैं तो वीडियो डालने में हम कभी डाल भी सकते हैं, वीडियो नहीं भी डाल सकते, तो वो जम, जब जवाबदेही नहीं तय हो पाती है। तो पेड कोर्स का जो सबसे बड़ा तरीका होता है, जो चीज़ें होती, क्यों होता है, पहली चीज़ तो ये है कि गंभीरता दोनों के पार्ट से आ जाती है, टीचर के भी पार्ट से, और आप जब पेड बैच में एडमिशन लिए होते हैं तो आपको भी एक जिम्मेदारी होती है कि नहीं मुझे कोर्स करना है और समय से कोर्स को करना है। दूसरी बात यह है कि रेगुलरिटी मेंटेन हो जाती है, जैसे कि दो महीने में मेरा लक्ष्य है कि दो महीने में हम लोग पूरे कोर्स को कवर कर ले जाएं और साथ में हंड्रेड टेस्ट पेपर। अब जैसे हंड्रेड टेस्ट पेपर कह दिया तो दो महीने में मुझे उसे करवाना है, ये मेरी अकाउंटेबिलिटी हो गई, ये मेरी जवाबदेही हो गई। अब अगर मैं नहीं करा पाऊँगा तो फिर निश्चित तौर पर मुझे मेरी बदनामी का डर होगा कि स्टूडेंट्स या आप क्या कहेंगे, तो वो हम मेरे ऊपर एक जिम्मेदारी हो गई। साथ में आपके ऊपर भी क्या हुआ कि अगर आप ये सोचे कि मैं पर डे दो तीन कर लूँगा तो कभी हो सकता दो तीन आप कर पाएँ, हो सकता चार छः दिन आप कोई पेपर ना कर पाएँ। तो कोचिंग का सबसे बड़ा जो फ़ायदा होता है वो ये होता है कि कोर्स समय से पूरा हो जाता है, ये बहुत बड़ी बात होती है। दूसरी बात दोस्तों ये है इसमें कि आ, हम लोग एक क्वेश्चन और उठता है कि आजकल ऑनलाइन में बहुत ज़्यादा भरमार हो गई है, कोचिंग सेंटर्स की भी है, हम लोग जो टीचर्स हैं, अब उसमें विद्यार्थी कंफ्यूज्ड हो जाता है कि किससे पढ़ना है। उसमें मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा कि कोई भी, हर व्यक्ति अच्छा है, हर टीचर अच्छा है, कोई ख़राब नहीं है। उसमें आपको जो सिलेक्शन करना चाहिए वो उस आधार पे करना चाहिए कि आपके दोस्तों ने या आपके किसी परिचित ने, आपके भाई बंधु या रिश्तेदार ने किसके यहाँ कोचिंग ऑफलाइन किया हुआ है, तो वो ज़्यादा अच्छा बता पाएगा कि कौन सा टीचर कितना डीप में जाता और उसका सिलेक्शन रेट क्या है या सेटिस्फाई करने का उसका तरीका क्या है या ज्ञान क्या है, तो वो बहुत अच्छा मूल्यांकन कर सकता है। तो उस आधार पे आपको एडमिशन लेना चाहिए।
उस आधार पे जब आप लेंगे तो कभी भी आपको परेशानी नहीं होगी। अब मेरा CHSL batch क्या है, पेड कोर्स क्या है, पहली बात तो ये आप जान लीजिएगा कि क्रैश कोर्स में हम लोग पहले, जैसे अगर मान लीजिए कि मैंने कॉमन एरर पे क्वेश्चन आपको मुझे कराना है, तो कॉमन एरर पे क्वेश्चन कराने के लिए मैं पहले नाउन से लेकर के कंजंक्शन तक मान करके चलिए कि 35 से 40 रूल्स केवल हैं ही। ये एक एक्सपीरियंस टीचर की ये विशेषता होती है कि उसे ये पता होता है कि कितना पढ़ाना है और कौन-कौन सी चीज़ें छोड़ देनी है, क्योंकि अनंत है वहाँ तक कभी भी कोई व्यक्ति, और अगर उसमें कंप्यूटर अगर भटकेगा तो फिर उसका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो उस दिशा में बहुत अच्छा ये होता है कि जब एक्सपीरियंस टीचर, किसी भी एक्सपीरियंस टीचर से आप पढ़ते हैं तो उसका लाभ ये होता है कि लंबे समय से वो पढ़ा रहा होता है, उसको पता होता है कि कौन-कौन सी चीज़ें छोड़ दें। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको एक चीज़ बताऊं, मैं एक चैप्टर नाउन का बहुत जल्दी करा के आपको दिखाऊंगा कि एक घंटे के भीतर हम लोग नाउन का चैप्टर पूरा करेंगे। सात से कुल आठ नियम, नौ नियम हम लोगों को बस देखना है और उसी के अंतर्गत आप 20 से 25 साल का पेपर उठा करके देखिएगा कि उसी में से आपके जो क्वेश्चंस बने हैं वो उसी के अंदर से आए हैं। तो बहुत ज़्यादा नहीं करना है। कई बार ये देखा जाता है कि पता चला कि डेढ़ डेढ़ सौ, सवा सौ, सवा सौ पेज, या मान लीजिए बहुत लंबा नाउन हम लोग पढ़ लेते हैं, महीनों नाउन ही पढ़ते रहते हैं, तो वो फिर वेस्टेज ऑफ टाइम है। तो एक एक्सपीरियंस टीचर की ऐसे आपको ये लाभ मिलता है कि आप सही समय में कोर्स को पूरा कर लेते हैं, कोर्स आपको तैयार हो जाता है, टू दी पॉइंट स्टडी होती है और कंपटीशन में जो बनने वाले क्वेश्चंस होते हैं उसी पे फोकस करते हुए आप उस चीज़ को पढ़ते हैं। अगली चीज़ आप ये देखिएगा कि बहुत कम समय में हम लोग कोर्स पूरा कर लेंगे, टू दी पॉइंट पढ़ेंगे, भटकाव बिल्कुल भी नहीं होगा और लंबा अनुभव होने से, लंबे समय से पढ़ाने से error free, almost error free solution मिलेगा। अब ऑलमोस्ट एरर फ्री ये कहा क्योंकि ठीक है, हम लोग इंसान हैं, चीज़ें होती रहती हैं, ईश्वर को छोड़ करके हम लोग सभी लोग तो गलतियां करते हैं, लेकिन आपके लेवल पे ऑलमोस्ट एरर फ्री ही आपको सोल्यूशन मिलेगा, तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा। अब जैसे मैंने आपको बताया कि मैं एक टॉपिक दे करके आपको दिखाऊंगा और शो करूंगा कि कितने कम समय में हम लोग कर सकते हैं। उसी प्रकार से अगर हम नरेशन वॉइस की हम बात करें तो नरेशन वॉइस में भी सीधे आपको मैं बताऊंगा कि आधा घंटा से लेकर 45 मिनट तक के ही कोर्स में आप वॉइस भी कर सकते हैं, नरेशन भी कर सकते हो और प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस पूछे उनको आप मापदंड बना करके खुद चेक कर सकते हैं कि क्वेश्चंस आप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, उससे कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। तो आप यहाँ पे इस बात को समझेंगे। अगली बात, जैसे मान लीजिए कि क्लोज पैसेज मुझे पढ़ाना है या मुझे PQRS पढ़ाना है, तो PQRS में मैं आपको एक रफ आइडिया दूंगा कि पी क्यू आर एस में हम लोग करना क्या है। इसके बाद हम लोग क्वेश्चंस पे जाएंगे तो वो चीज़ें काफ़ी सहज हो जाएंगी। और अभी से मैं बहुत लंबा चौड़ा वादा तो नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि इतने दिनों से अगर आपका इतना प्रेम मिला है तो, और इतने वर्षों से आप लोगों ने इस शिखर पे मुझे बिठाए रखा है, तो निश्चित तौर पे वो ईश्वर की कृपा और आप लोगों का प्रेम है।